अस्सलाम वालेकुम। तो आज मैं बना रही हूँ gajar ka halwa. इसके लिए मैंने कढ़ाई ली हूँ, गैस को मैं ऑन कर लूँगी और जैसे ही कढ़ाई हमारी गर्म हो जाएगी इसमें मैं तीन बड़े चम्मच घी डालूँगी और थोड़ा सा घी साइड में रख दूँगी लास्ट में डालने के लिए। यहाँ पे मैं डाल रही हूँ किशमिश, बादाम और थोड़ा सा काजू। यहाँ पे मैंने इलायची ली हूँ, ये बाद में मैं ऐड करूँगी। इसे मैं पहले अच्छे से ज़रा फ्राई करके रख लूँगी। काजू को स्लो ही गैस पे फ्राई करना है। हमारा जो सारा ड्राई फ्रूट है उसे स्लो ही गैस पे फ्राई करना है। ये देखिए इतना ही फ्राई करना, ये हो गया है। अभी मैं इसे एक प्लेट में साइड में निकाल के रख दूँगी। अभी मैं इसमें डालूँगी इलायची। इसको तोड़ ली हूँ मैं, इसे तोड़कर डाल दूँगी। अभी यहाँ पे मैं आधा किलो गाजर ले रही हूँ, इसे ग्रेट करके रख चुकी हूँ। ये भी मैं इसके अंदर डाल दूँगी। यहाँ पे मैं गाजर डालने के बाद गैस को फास्ट कर दूँगी और इसे एक मिनट तक हिलाते रहूँगी। इसे छोड़ना नहीं है वरना दाग लग जाएगा। इसे मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी एक मिनट तक ऊपर नीचे। फिर उसके बाद में मैं गैस को स्लो कर दूँगी। स्लो कर कर हमें इसे अच्छे से पकाना है। अगर आप लोग को इलायची नहीं पसंद है तो आप इलायची मत डालिएगा।
इसे हमें अच्छे से पंद्रह सेकंड में बार बार चेक करना है, अच्छे से ऊपर नीचे हिलाना है। और यहाँ पे मैं आधा लीटर दूध ली हूँ। दूध को मैं अच्छे से पका ली हूँ उसकी मलाई के साथ। मैं इसके अंदर दो ग्लास दूध डालूँगी, यानी आधा लीटर दूध मैं डाल रही हूँ इसके अंदर। दूध डालकर अभी इसे भी हम स्लो ही गैस में अच्छे से, गैस को बिल्कुल फास्ट करना ही नहीं है, स्लो ही गैस में हमें भी पूरा gajar ka halwa पकाना है। अभी मैं इसे ढककर एक मिनट तक पकने दूंगी। देखिए अब अच्छे से मैं मिक्स कर लेती हूँ। वापस से मैं इसे ढककर पकने दूंगी। ये देखिए अभी इसमें और दूध है। अभी पूरे दूध को हमें सुखाना है, इसमें दूध बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। अच्छे से इसे सुखा लेंगे। वापस से मैं इसे ढक देती हूँ।
ये देखिए, ये मैं एक मिनट के बाद मैं ये चेक कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैं अच्छे से इसे मिक्स कर लूँगी। ये जो हमारा दूध जो है अच्छी तरीके से सोख लिया है। अभी यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ खोआ। ये आपको हलवाई की दुकान में मिल जाएगा आसानी से। ये अभी इसके अंदर मैं खोआ डाल दूँगी। तो यहाँ पे मैं ली हूँ सौ ग्राम, आधा किलो के लिए यहाँ पे मैंने सौ ग्राम ही ली हूँ। ये अभी मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। देखिए हमारा मिक्स करके हो चुका है। तो अभी मैं इसके अंदर शक्कर डालूँगी। ये डेढ़ सौ ग्राम शक्कर है। आपको अगर ज़्यादा मीठा पसंद है तो आप और थोड़ा ज़्यादा ले सकते हैं। अब शक्कर को भी डाल के हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और जो शक्कर का पानी भी छूटता है इसे भी हमें अच्छे से सोख लेना है। देखिए शक्कर का पानी अभी से ही छूटने लग गया है। अभी इसे ढककर हम पकाएंगे। देखिए यहाँ पे मैं चेक कर रही हूँ। ये देखिए इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। आपको gajar ka halwa बनाने के टाइम पे आपको घड़ी-घड़ी मिक्स करना है ताकि ये दाग ना लग जाए। देखिए वापस से मैं ढककर और एक मिनट के लिए पकाऊंगी। देखिए इसे अच्छे से मैं मिक्स कर लूँगी। वापस से ढक दूँगी मैं इसे। और ये मैं पंद्रह बीस सेकंड के बाद मैं चेक कर रही हूँ। आप जब भी आप ढक्कन खोल के हिलाएंगे तो अच्छे से ऊपर नीचे हिलाना है ताकि ये दाग ना लगे। अभी मैं इसे ढक दे रही हूँ। अभी मैं इसके अंदर डालूँगी जो मैंने साइड में रखी थी ड्राई फ्रूट, जो मैंने पहले ही स्टार्टिंग में तल कर रख दी थी, वो अभी मैं इसके अंदर डालूँगी। ये देखिए इसे भी मैं डाल के मिक्स कर लेती हूँ। जो हमारा gajar ka halwa है वो रेडी हो चुका है।
अब जो मैंने घी रखी थी वो लास्ट में थोड़ी सी बचा कर रखी थी एक चम्मच, वो भी मैं ऊपर से इसमें डाल दे रही हूँ। घी ऊपर से डालने से इसका जो टेस्ट है और डबल आता है। अभी मैं गैस को हल्का सा मीडियम फास्ट रखकर इसे हल्का सा मैं भून रही हूँ। ये देखिए, अभी जो मैं गैस को बंद कर चुकी हूँ, इसे अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ। अभी ये खाने के लिए रेडी हो चुका है, मैं प्लेटिंग कर रही हूँ। आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। देखिए अभी मैं प्लेटिंग कर रही हूँ। ये देखिए, आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।